अगर आपने मेरे चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस लाल बटन को दबाकर सब्सक्राइब ज़रूर करें और बगल में इस बेल बटन को ज़रूर दबाएं, जिससे कि आपको आगे आने वाले सारे वीडियोस का अपडेट मिलता रहेगा।
आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ एकदम restaurant style paneer lehsuni की रेसिपी। इसे आप काफ़ी कम वक्त में बना सकते हैं और इसका थिक और क्रीमी ग्रेवी लहसुन के फ्लेवर में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। paneer lehsuni बनाने के लिए सबसे पहले हम ग्रेवी बनाएंगे, जिसके लिए ले लूँगी करीब एक कलछी के बराबर मैंने तेल ले लिया है और इसमें डाल दूँगी थोड़ा सा बटर। फिर इसमें डाल दूँगी एक छोटा चम्मच जीरा, 2 से 3 कश्मीरी लाल मिर्च, 2 से 3 लौंग, 2 से 3 हरी इलायची, एक छोटा दालचीनी का टुकड़ा, 7 से 8 लहसुन की कलियां, 10 से 12 काजू। इन सारी चीज़ों को एकदम धीमी आंच पर करीब 1 से 1.5 मिनट के लिए भून लें। फिर इसमें मैं डाल दूंगी 3 बड़े प्याज इस तरह से पतले स्लाइसेस में काट कर, इनको भी ट्रांसलूसेंट होने तक भून लेना है। इसके बाद इसमें मैं डालूंगी 4 मीडियम साइज़ के टमाटर, पतले स्लाइसेस में इस तरह से काट कर थोड़ा सा इसे भून लेना है। अदरक इसमें डाल दूंगी मैं 1 इंच छोटे टुकड़ों में काट कर। नमक डाल दूंगी इसमें मैं स्वाद अनुसार। नमक से टमाटर जल्दी पक जाएगा, एकदम सॉफ्ट हो जाएगा। फिर इसमें मैं डाल दूंगी 2 कप के बराबर पानी और इसे ढक कर करीब 5 मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ दें। ये मसाला अच्छे से पक जाए उसके बाद आंच को बंद कर दें। मसाले को पूरी तरह ठंडा करके इसे ग्राइंडर में अच्छे से पीस लें। एकदम स्मूथ पेस्ट बना लेना है इसका। हल्के तीखे फ्लेवर के लिए यहाँ पर मैंने हरी मिर्च डाल दी है करीब 2 से 3। और ये देखिए ये मसाला अच्छे से पक गया है, लेकिन थोड़ा सा पानी इसमें ज़्यादा लग रहा है तो करीब 2 मिनट इसे और पका लूँगी। तो थोड़ा सा पका लिया और यहाँ पर मसाला भी मैंने ठंडा कर लिया। ज़रा सा पानी रहने दिया था जिससे कि ये मसाला पीसने में आसानी होगी और एकदम स्मूथ टेक्सचर वाला मसाला पीसकर तैयार हो जाएगा। इसे मैं एक ब्लेंडर में लेकर अच्छे से पीस लूँगी। अब paneer lehsuni बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ले लिया है 4 से 5 बड़े चम्मच तेल। तेल अच्छे से गर्म हो जाए उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी 1 छोटा चम्मच जीरा। जीरा भुन जाए उसके बाद इसमें मैं डालूंगी 1 बड़ा चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक और करीब 3 से 4 बड़े चम्मच बारीक कटा हुआ लहसुन। तो लहसुन को बारीक काट कर तेल में डालकर एकदम धीमी आंच पर तब तक पकाएं जिससे कि उसका पूरा फ्लेवर जो है वो तेल में अच्छे से मिक्स हो जाए। बीच बीच में इसे चलाते रहें ताकि लहसुन अच्छे से भुन जाए। धीमी आंच पर लहसुन को भुनने से लहसुन का फ्लेवर अच्छे से तेल में मिक्स हो जाता है। अच्छा सुनहरा होने तक लहसुन को भूनना है। यहाँ पर मैंने 1 बड़ा चम्मच बटर का डाल दिया है जिससे बहुत अच्छा टेस्ट आएगा इस सब्ज़ी में। लहसुन अच्छे से भुन जाने के बाद इसमें मैं डाल दूँगी एक मीडियम साइज़ का प्याज बारीक कटा हुआ और प्याज को भी सुनहरा होने तक भून लेना है।
प्याज और लहसुन यहाँ पर आप देख चुके हैं कि भुना जा चुका है। इसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी प्याज और टमाटर का बनाया हुआ मसाला और इसे करीब 2 से 3 मिनट के लिए मीडियम आंच पर इसे भून लें। उसके बाद इसमें मैं डालूँगी कुछ सूखे मसाले जैसे कि 1 से 1.5 टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, 1 छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, किचन किंग मसाला इसमें मैं डालूँगी 1 छोटा चम्मच। किचन किंग मसाला अगर आपके पास ना हो तो गरम मसाला करीब 3/4 छोटा चम्मच और आधा छोटा चम्मच धनिया पाउडर इसमें डाल सकते हैं और अच्छे से मसालों को मिक्स कर लेना है इस टमाटर और प्याज के पेस्ट में। तो यहाँ पर सारी चीज़ों को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। इस मसाले को ढककर करीब 5 से 7 मिनट के लिए पका लें, जिससे कि पूरा फ्लेवर जो है अच्छे से मिक्स हो जाएगा। उसके बाद इसकी सीजनिंग चेक कर लें, नमक बराबर है या नहीं। उसके बाद इसमें मैं डालूँगी चीनी 1 छोटा चम्मच, जिसकी मिठास से इस मसाले का फ्लेवर जो है वो बैलेंस हो जाएगा। फिर इसमें मैं डालूँगी आधा कप दही। दही को मैंने अच्छे से फेंट लिया है। दही डालने से पहले यहाँ पर मैंने 1 कप के बराबर पानी डाल दिया है, जिससे कि मसाला थोड़ा सा ठंडा हो जाए और ऐसा करने से दही जो है तुरंत फटता नहीं है, मसाले में अच्छे से मिक्स हो जाता है एकदम स्मूथ टेक्सचर में। दही डालने के बाद इसे मैं अच्छे से मिक्स कर लूँगी। उसके बाद डाल दूँगी 1 टेबलस्पून कसूरी मेथी। कसूरी मेथी को इस तरह से रिच क्रीमी सब्जियों में आप डालें तो सब्जियां और भी ज़्यादा टेस्टी बनती हैं। कसूरी मेथी को मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ग्रेवी में उबाल आने लगा है और यहाँ पर मैंने नमक भी चेक कर लिया, थोड़ा सा डाल दिया नमक। ग्रेवी पक के तैयार हो जाए उसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी 3 से 4 बड़े चम्मच फ्रेश क्रीम। उसे सब्ज़ी और भी ज़्यादा टेस्टी बनती है। डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लें। तो यहाँ पर हमारा जो क्रीमी करी है वो बन के तैयार हो गया है, लहसुनी फ्लेवर वाला। इसके बाद इसमें मैं डाल दूँगी 400 ग्राम के बराबर paneer छोटे टुकड़ों में काट कर। यहाँ पर मैं मलाई paneer यूज़ कर रही हूँ। मलाई paneer का जो टेक्सचर होता है और सॉफ्ट होता है, जिससे कि इस तरह की सब्जियाँ और भी ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। अच्छे से इसे मैं मिक्स कर लूँगी। सब्ज़ी में उबाल आ गया है। अब आखिर में मैंने डाल दिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया, उसे भी अच्छे से मिक्स कर लूँगी। तो यहाँ पर हमारा paneer lehsuni बनकर तैयार हो गया है। इस समय मैं आंच को बंद कर दूँगी। ये जो कंसिस्टेंसी है करी की एकदम परफेक्ट है। जैसे जैसे सब्ज़ी थोड़ी सी ठंडी होगी ये और गाढ़ी हो जाएगी, इसीलिए इसे मैं और ज़्यादा गाढ़ा नहीं करूँगी। ऊपर से करीब 1 टेबलस्पून बटर डाल दूँगी, जिससे कि सब्ज़ी और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी। तो यहाँ पर paneer lehsuni को अब मैं एक सर्विंग बोल में निकाल लूँगी। सर्विंग बोल में आप देख सकते हैं कितना टेम्पटिंग लग रहा है ये। इसे आप पूरी पराठे नान के साथ सर्व करें, बहुत टेस्टी लगता है और बहुत ज़्यादा मेहनत भी नहीं है, आसानी से ये बनकर तैयार हो जाता है। गर्मा गर्म आप इसे परोसें। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और कमेंट करें अपने एक्सपीरियंस के बारे में। दोस्तों और रिश्तेदारों के साथ भी इस रेसिपी को ज़रूर शेयर करें। मिलते हैं अगले एपिसोड में इसी तरह से एक और नई टेस्टी रेसिपी के साथ। Thanks for watching.